आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं हाई Blood pressure के बारे में, जिसे हम हाइपरटेंशन भी कहते हैं। हम आपको इस वीडियो में एक सिंपल मेथड बताने वाले हैं जिससे आप अपने बढ़े हुए बीपी को बहुत ही कम समय में ठीक कर सकते हैं। देखिए, Blood pressure को कम करने के लिए जो तरीका हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं, ये काफ़ी समय से इस्तेमाल किया जा रहा है और इससे बहुत जल्द आराम मिल जाता है। तो यह पता करने के लिए कि आपका बीपी कम हुआ है या फिर नहीं हुआ है, तो आपको इसे इस्तेमाल करने से पहले अपना बीपी चेक कर लेना है और उसके बाद भी आपको अपना बीपी देखना है। आपको इसमें अंतर देखने को मिल जाएगा। तो पहले हम जान लेते हैं कि बीपी या फिर Blood pressure क्या होता है। देखिए, आप जानते हैं कि हमारे शरीर में खून को एक जगह से दूसरी जगह ले जाने के लिए खून की नलिकाएं पाई जाती हैं, जिसके अंदर हमारा ब्लड इस तरह से बहता है और ये ब्लड हमारे खून की नलिकाओं की दीवार पर कुछ प्रेशर डालता है, जिसे हम Blood pressure कहते हैं और इसकी एक नॉर्मल वैल्यू होती है। यदि ये बढ़ जाती है या फिर कम हो जाती है तो हमें कुछ प्रॉब्लम हो सकती है। और देखिए, साथ में हम यह भी जान लेते हैं कि हमारा normal blood pressure कितना होता है और हम कब बोलेंगे कि हमारा Blood pressure बढ़ चुका है। देखिए, हमारा Blood pressure दो तरह का होता है, एक होता है सिस्टोलिक यानी कि ऊपर का Blood pressure और दूसरा होता है डायस्टोलिक यानी कि नीचे का Blood pressure. तो हम पहले बात कर रहे हैं कि normal Blood pressure कितना होता है। देखिए, यदि किसी का ऊपर का Blood pressure 120 या फिर उससे कम होता है और नीचे का 80 या उससे कम होता है तो हम इसे normal Blood pressure कहते हैं। लेकिन यदि ऊपर का Blood pressure 120 या फिर एक सौ उनतीस, 120 से 129 हो जाता है तो इसका मतलब उसका Blood pressure थोड़ा सा बढ़ चुका है। इसे हम एलिवेटेड Blood pressure कहते हैं, यानी कि ऐसी कंडीशन है जिसमें हल्का सा Blood pressure बढ़ चुका है। तो ये कोई घबराने वाली बात नहीं होती है। और देखिए, यदि किसी का ऊपर का Blood pressure 130 से 139 हो जाता है या फिर नीचे का Blood pressure 80 से 89 हो जाता है तो हम इसे हाई Blood pressure की स्टेज वन कहते हैं। यानी कि ऐसी कंडीशन होती है जिसमें आपका Blood pressure कुछ बढ़ चुका है और आप इसे बिना मेडिसिन के भी ठीक कर सकते हैं। इसके लिए आपको अपने लाइफस्टाइल में कुछ चेंजेस करने होंगे। इसके अलावा यदि किसी का Blood pressure 140 या इससे ज़्यादा हो जाता है या फिर नीचे का 90 या उससे ज़्यादा हो जाता है तो इसे हम हाई Blood pressure की सेकेंड स्टेज कहते हैं। एंड लास्ट है यहाँ पर, यदि किसी का Blood pressure ऊपर का 180 से ज़्यादा हो जाता है और नीचे का 120 से ज़्यादा हो जाता है तो इसे हम हाई Blood pressure की थर्ड स्टेज या फिर डेंजर स्टेज कहते हैं। और ऐसी कंडीशन में आपको तुरंत मेडिकल ट्रीटमेंट की ज़रूरत होती है, क्योंकि ये एक बहुत ही डेंजर कंडीशन होती है। अब हम बात कर लेते हैं कि आप तो अब हम बात कर लेते हैं कि आपको Blood pressure कम करने के लिए क्या करना होगा। देखिए, Blood pressure को कम करने के लिए एक बहुत ही फास्ट तरीका है, यानी कि आप इससे Blood pressure को बहुत जल्द कम कर सकते हैं। इसके लिए आपको अपने पैरों को गर्म पानी में डुबोना होगा। तो गर्म पानी का टेम्परेचर कितना होना चाहिए? उसका टेम्परेचर 45 से 48 के बीच में होना चाहिए।
और इसके लिए आपको बहुत ज़्यादा मात्रा में पानी लेना होगा और आप इसके लिए अपने बाथ टब का यूज़ भी कर सकते हैं। और इसके साथ में आपको अपनी सांसों पर भी कंसंट्रेट करना होगा, यानी कि आप जो सांस लेते हैं वो छोड़ते हैं, आपको उस पर ध्यान केंद्रित करना होगा। और अभी-अभी हमने एक पेशेंट का इससे 20 पॉइंट Blood pressure कम किया था। उनका Blood pressure 170 अपॉन 110 था और इस ट्रीटमेंट के बाद केवल 15 मिनट्स में ही उनका Blood pressure 150 अपॉन 90 हो गया था। तो ये एक बहुत ही इफेक्टिव ट्रीटमेंट है, आप इसे खुद से ट्राई कर सकते हैं। तो इस प्रोसेस को करने के लिए आपको एक बाल्टी या फिर टब लेना होगा, उसमें आपको गर्म पानी लेना होगा। गर्म पानी इतना होना चाहिए जितना आप उसे सहन कर सकते हैं। Then आपको उसमें अपने पैरों को डुबो के बैठना है। आप देखेंगे कुछ ही देर में आपका Blood pressure कम होना स्टार्ट हो जाएगा। तो ऐसा क्यों होता है? क्योंकि गर्म पानी से हमारी जो ब्लड वेसल्स होती हैं वो डायलेट हो जाती हैं, यानी कि वो फैल जाती हैं, जिससे हमारा Blood pressure कम होना स्टार्ट हो जाता है। तो आपका धीरे-धीरे Blood pressure कम हो जाएगा। तो आप इसे जो बीपी मशीन होती है उसे चेक भी कर सकते हैं। तो इस तरह से अपना Blood pressure घर पर ही कम कर सकते हैं, इससे आपको बहुत जल्द आराम मिल जाएगा। तो आज की वीडियो में इतना ही था। यदि आपको कोई डाउट रहता है तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आगे भी आपको हमारी वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। Thank you very much.